नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान में मैं डॉक्टर विक्रमजीत सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम कोर्स कोड 504 के अंतर्गत Prarambik Sthar par Ganit Shikshan का ICON Saranchna Pratiman पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर हम आज की शिक्षण व्यवस्था को ध्यान करते हैं तो हमें पता चलता है कि आज की शिक्षण व्यवस्था छात्र केंद्रित शिक्षण अधिगम विधियों पर आधारित है। गणितीय शिक्षण के लिए भी छात्र केंद्रित विधियाँ बहुत प्रभावकारी होती है। अगर हम छात्र केंद्रित विधियों की बात करें तो हमारे पास कई प्रचलित विधियाँ मौजूद हैं, जिनमें से प्रमुख है क्रियाकलाप आधारित विधि, सहगामी अधिगम विधि इत्यादि। इन्हीं सभी विधियों में से एक विधि जो कि ICON डिज़ाइन मॉडल है, उसकी हम आज चर्चा करते हैं। डाल्टन स्कूल के कंप्यूटर तकनीक आधारित अधिगम वातावरण से प्रेरित होकर कोलंबिया विश्वविद्यालय शिक्षक कॉलेज के बी जॉन ब्लैक, मैकक्लिंटॉक एवं ओ रॉबी ने एक नए डिजाइन मॉडल को दिया, जिसे कि हम ICON मॉडल के नाम से जानते हैं। वास्तव में यह Saranchna Pratiman रचनावाद या कि कहा जाए सामाजिक रचनावाद के सिद्धांत पर आधारित है। इसमें मुख्य ढंग से छात्र पहले अपने संज्ञानात्मक कौशलों का प्रयोग करते हुए अवधारणाओं या घटनाओं को समझने की कोशिश करते हैं। पुनः वह अपने शिक्षक एवं सहपाठियों के सहयोग के द्वारा अवधारणाओं एवं उनकी विशेषताओं, उनके प्रयोगों या उपयोगों को बेहतर ढंग से जानने की कोशिश करते हैं, जिससे वह उस ज्ञान को अपने सामान्य जीवन में प्रतिफलित कर सकें। व्याख्यान निर्माण डिज़ाइन मॉडल संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत पर आधारित मॉडल है। इस मॉडल का विवरण अगर हम देखें तो हम पाते हैं विभिन्न प्रकार के अनुदेशात्मक सिद्धांतों को संबोधित करते हुए ये ऐसे अनुदेशन अनुभव पर आधारित है जिसमें अवलोकन एवं सूचनाओं का सृजन किया जाता है। इसमें निहित लक्ष्य एवं शर्तें क्या है? पृष्ठभूमि के संदर्भ पर आधारित जानकारियाँ एवं अवलोकन के आधार पर व्याख्या इसका प्रमुख लक्ष्य है। इसमें निहित सिद्धांत क्या है? तो अधिगम प्रक्रिया का वर्णन एक अच्छे अध्ययन का सूचक होता है। अर्थात अगर हम अधिगम प्रक्रिया का वर्णन कर दें तो अवश्य ही ये अच्छे अध्ययन का सूचक होगा। दूसरा, अधिगम प्रक्रिया प्रमाणिक कार्यों एवं अनुकूल परिस्थितियों में ही निहित है। अर्थात अधिगम प्रक्रिया के सफलता के लिए अनुकूल परिस्थितियों को तैयार करना निहित ही आवश्यक है।
इस अधिगम के लिए किन परिस्थितियों की आवश्यकता है? तो हम पाते हैं कि जब छात्र ज्ञान का सृजन करते हैं तब वह अध्ययन ही कर रहे होते हैं। अतः इस बात को ध्यान रखने की आवश्यकता है कि जब छात्र अपने अध्ययन में संलग्न हो तो ये हमेशा सोचा जाए कि वह कुछ अध्ययन ही कर रहे हैं, कुछ सीख ही रहे हैं। सबसे बेहतर अध्ययन उसके लिए अनुकूल तैयार पर्यावरण में ही संभव होता है। इसके लिए कौन-कौन से अभीष्ट साधन की आवश्यकता है? अगर इस मॉडल के बारे में हम जानकारी एकत्रित करें तो हम ये पाते हैं कि इस मॉडल में किसी भी विशिष्ट साधन की आवश्यकता की ज़रूरत नहीं है। तथापि अगर आपके पास कुछ उपलब्ध संसाधन हो तो आप उसे प्रयोग कर सकते हैं। इसमें शिक्षक या सहायक का क्या कार्य होगा? शिक्षक इसमें अध्ययन समर्थक पर्यावरण का निर्माण करता है, अर्थात वह स्टडी सपोर्ट इन्वायरमेंट का निर्माण करता है। अब हम इस डिज़ाइन मॉडल के विभिन्न चरणों को देखते हैं। इसमें पहला चरण होता है अवलोकन या ऑब्जर्वेशन। इसमें विद्यार्थी वास्तविक परिस्थितियों में चीज़ों का अवलोकन करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम इस प्रसंग को देखें जिसमें विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय आकृतियों की पहचान करानी हो, उसमें विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय आकृतियों का मूर्त स्वरूप या मॉडल प्रदान किया जाएगा, जिनका वे ध्यान से अवलोकन करेंगे। इस मॉडल का दूसरा चरण व्याख्या की संरचना या इंटरप्रिटेशन कंस्ट्रक्शन कहलाता है। विद्यार्थी विभिन्न प्रकार की व्याख्या एवं उसके पीछे का औचित्य तय करते हैं, अर्थात विद्यार्थी अवलोकन के पश्चात विभिन्न प्रकार के व्याख्याओं के साथ सामने आते हैं और साथ ही वह ये भी बताते हैं कि उसके पीछे का औचित्य क्या है। हम जिस उदाहरण को लेके आगे बढ़ रहे हैं उसमें अगर देखा जाए तो विद्यार्थी विभिन्न प्रकार की आकृतियों के मॉडल का अवलोकन कर उनकी अपनी व्याख्या बताएंगे और साथ ही उनके इस व्याख्या या विवेचन के पीछे का औचित्य को भी बताएंगे। अर्थात वे इन आकृतियों का स्वयं से नाम दे सकते हैं या उनकी विशेषता बता सकते हैं। इस अनुदेशन का तीसरा चरण प्रासंगिकता या संदर्भ तय करना, जिसे कि हम कॉन्टेक्चुअलाइजेशन कहते हैं, होता है। विद्यार्थी अपनी व्याख्या से संबंधित जानकारी एकत्रित करते हैं। अर्थात अगर हम अपने प्रसंग जिसका उदाहरण हम लेके चल रहे हैं उसको देखें तो इसमें विद्यार्थी उन आकृतियों के पीछे जुड़ी जानकारियाँ और महत्वपूर्ण तथ्यों को पता करेंगे, जैसे कि सीधी रेखा से बनी हुई आकृति या वक्र रेखा से बनी हुई आकृति, एक बंद आकृति को बनाने के लिए कम से कम कितनी भुजाओं की ज़रूरत है, भुजाओं की संख्या का मान ज्ञात करना इत्यादि। इस प्रकार वे अपने अधिगम में नए बिंदुओं को या उसकी प्रासंगिकता को तय करते हैं।
इस अनुदेशन का चौथा चरण संज्ञानात्मक शिक्षुता या कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप कहलाता है। इसमें विद्यार्थी शिक्षक के निर्देशन में कौशल का विकास करते हैं, अर्थात इसमें विद्यार्थी शिक्षक के साथ मिलकर विभिन्न अधिगम कौशलों को प्राप्त करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम अपने प्रसंग को देखें तो इसमें विद्यार्थी सहायक या शिक्षक के सहयोग से इन आकृतियों के बारे में बेहतर कौशल का विकास करते हैं, उन्हें बेहतर ढंग से जानते हैं, उनकी औपचारिक नाम का ज्ञान करते हैं एवं उनकी प्रमुख विशेषताओं को भी सही सही पता करते हैं। इस अनुदेशन का पांचवा चरण सहयोग या कोलैबोरेशन कहलाता है। इसमें विद्यार्थी व्याख्या एवं प्रसंगीकरण के लिए आपस में सहयोग करते हैं। अतः अगर हम अपने प्रसंग को देखें जिसमें विभिन्न प्रकार की ज्यामितीय आकृतियों की पहचान करनी है तो उसमें विद्यार्थी एक दूसरे के साथ सहयोग कर नई नई व्याख्याओं एवं उनकी प्रासंगिकता या संदर्भ को जानने की कोशिश करते हैं। अर्थात विद्यार्थी पुनः आकृतियों जैसे त्रिभुज, चतुर्भुज, वृत्त, आयत, वर्ग इत्यादि के प्रमुख गुणों को बेहतर ढंग से एक दूसरे के साथ सहयोग करके सीखते हैं। इस अनुदेशन का छठा चरण बहुप्रकार व्याख्या या मल्टीपल इंटरप्रिटेशन कहलाता है। इसमें विद्यार्थी अन्य विद्यार्थियों के दृष्टिकोण या व्याख्याओं से अवगत होने के बाद अपनी संज्ञानात्मक स्वतंत्रता को प्राप्त करते हैं। अर्थात वे विभिन्न विद्यार्थियों के साथ सहयोग कर वो अपने संज्ञानात्मक सोच में विकास करते हैं, वो अपनी अवधारणा को और मजबूत करते हैं। अगर हम अपने उदाहरण को देखें, इसमें विद्यार्थी इस चरण में अपने साथियों के साथ सहयोग करके उनके दृष्टिकोणों से अवगत होने के बाद संज्ञानात्मक स्वतंत्रता को प्राप्त करते हैं। अर्थात यह संभव है कि वे त्रिभुज के विभिन्न प्रकारों से अवगत हो जाएं, जैसे समकोण त्रिभुज, न्यूनकोण त्रिभुज या चतुर्भुज में क्या गुण जोड़ा जाए जिससे वह वर्ग या आयत बन सके इत्यादि। इस अनुदेशन का सातवां चरण एकाधिक अभिव्यक्ति या मल्टीपल मैनिफेस्टेशन कहलाता है। विद्यार्थी अपने अधिगम व्याख्याओं को विभिन्न प्रस्तुतिकरण को एकाधिक परिस्थितियों में स्थानांतरण करते हैं। अर्थात उन्होंने जो अधिगम अनुभव को प्राप्त किया है उसे दैनिक जीवन के क्रियाकलापों में या विभिन्न परिस्थितियों में उसको स्थानांतरण करके अपने अधिगम अनुभव को और सुदृढ़ बनाते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम अपने प्रसंग को देखें जिसमें हम ज्यामितीय आकृतियों की पहचान के ऊपर चर्चा कर रहे हैं, इसमें इस चरण में विद्यार्थी विभिन्न ज्यामितीय आकृतियों की अवधारणा से अवगत होने के पश्चात तथा उनकी विशेषताओं, उनकी पहचान, उनके बीच अंतर इत्यादि को जानने के पश्चात इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के प्रयोगों या समस्याओं के समाधान में करने की कोशिश करते हैं। वे विभिन्न प्रकार की ज्यामितीय आकृतियों को जोड़ने से बनी आकृति की कल्पना कर सकेंगे।
या नाम तय कर सकेंगे। वे विभिन्न ज्यामितीय आकृतियों जैसे कि त्रिभुज, चतुर्भुज के विभिन्न प्रकारों को बता सकेंगे इत्यादि। इस तरह से हम इस अधिगम के सातों चरण को पूरा करते हैं। अब इस अधिगम में या इस अनुदेशन में मूल्यांकन किस प्रकार हो, इसकी हम थोड़ी बात कर लेते हैं। विद्यार्थियों की अधिगम क्षमता का मूल्यांकन वास्तविक या प्रमाणिक कार्यों या गतिविधियों द्वारा किया जा सकता है। उदाहरण के लिए हमारे दिए गए उदाहरण में छात्र विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय आकृतियों से जुड़े तीन तीन वस्तुओं को एकत्रित कर शिक्षक को प्रस्तुत करेंगे या विद्यार्थी ग्राफ पेपर के प्रयोग के द्वारा विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय आकृतियों की विशेषता को दर्शाने के लिए उनकी रचना करेंगे, जैसे त्रिभुज के विभिन्न प्रकार या चतुर्भुज के विभिन्न प्रकार इत्यादि। तो विद्यार्थियों, आज हम लोगों ने Prarambik Sthar पर व्याख्यान Pratiman मॉडल की चर्चा की, अर्थात ICON मॉडल के ऊपर चर्चा की। इस मॉडल की विशेषता को जाना पहचाना, इसके चरणों से अवगत हुए, इसके अंतर्गत एक उदाहरण की चर्चा की। आशा है कि आप इस मॉडल से अवगत हुए और अपने शिक्षण में इसका प्रयोग कर पाएंगे। धन्यवाद।